प्रिंस का टिकट कट गया और चाचा भतीजे की मुलाकात भी हुई, माने नीतीश कुमार से चिराग पासवान की मुलाकात हुई और उसके बाद ये फैसला आज हुआ कि शांभवी को टिकट दिया जा रहा है समस्तीपुर से। तो शांभवी समस्तीपुर से लड़ रही हैं। राजेश वर्मा को खगड़िया से ये सीट दिया गया है। तो समस्तीपुर खगड़िया के अलावा ये जो सबसे महत्वपूर्ण है वैशाली की सीट को लेकर ये बहुत दिनों से चल रहा था कि कौन लड़ेगा, क्या जिन लोगों ने धोखा दिया उनको हम पार्टी में नहीं रखेंगे। चिराग पासवान के चाचा जो बहुत नाराज चल रहे थे Pashupati Paras, हाँ हाजीपुर नहीं छोड़ेंगे, लेकिन हाजीपुर छोड़ेंगे क्या की क्या बात है, उन्होंने आज तो कह दिया कि चालीसों सीट पर समर्थन करेंगे।
हाजीपुर छोड़ेंगे नहीं।
इसका माने ये हुआ कि चिराग पासवान को भी समर्थन करेंगे। अब इसके पीछे की क्या कहानी है, हमको तो ये लगता है कि Pashupati Paras को कुछ कहा गया है, माने उनको कोई महत्वपूर्ण पद दिया जाएगा। अब राज्यपाल का पद हो सकता है या उनको राज्यसभा भेजा जा सकता है।
चर्चाएं हैं, राज्यसभा भी जा सकते हैं।
हाँ हाँ राज्यसभा भी जा सकते हैं, माने जो सीटें खाली होंगी उस समय उनको भेजा जा सकता है। पप्पू यादव दो तारीख को नॉमिनेशन करने जा रहे हैं, वो इस जिद, हाँ ये जिद पर अड़े हैं कि नॉमिनेशन कर रहे हैं।
सबसे बड़ा सवाल,
आज कांग्रेस ने उनको चेतावनी दी है कि जो भी महागठबंधन के फैसले से अलग हटकर जो प्रत्याशी हमारी पार्टी का चुनाव लड़ेगा वो हमारी पार्टी का सदस्य नहीं है। इसका माने कि पप्पू यादव को दो टूक कांग्रेस ने कह दिया है। असल में ये मजबूरी कांग्रेस की लालू यादव के सामने है। सुदामा प्रसाद कड़ी चुनौती देंगे भाजपा के प्रत्याशी आर के सिंह को। और पिछले चुनाव में भी भाकपा माले ने जब भी कभी राजद को सपोर्ट किया चाहे कभी भी, तो कड़ी चुनौती देती रही है।
आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। आपको हर रोज की तरह एक बार फिर से हम खबरों से खबरदार में आपको बताने जा रहे हैं बिहार में, देश में क्या कुछ हो रहा है राजनीति को लेकर, इसके पीछे आखिरी मंशा क्या है, क्या कुछ है आज की बड़ी खबर। तो सबसे पहले जो पांच बड़ी खबरें हैं आज, वो है चिराग पासवान से जुड़ा हुआ, जहां चिराग पासवान ने अपने सभी पांच प्रत्याशियों का नाम ऐलान कर दिया है। तो अब उनके चाचा Pashupati Paras ने भी एनडीए को फिर से 40 के 40 सीट पर समर्थन दे दिया है। और तीसरी जो सबसे बड़ी खबर है वो खबर है पप्पू यादव को लेकर। जी हाँ, पप्पू यादव ने अब जो है निर्दलीय मैदान में आने का फैसला किया है। और अब बात करें चौथी खबर की, तो चौथी खबर जो है वो है भाकपा माले से जुड़े हुए। महागठबंधन में शामिल घटक दल भाकपा माले ने अपने लोकसभा के तीनों प्रत्याशियों का नाम ऐलान कर दिया है। साथ ही साथ बाई इलेक्शन अंगियाव विधानसभा क्षेत्र से भी प्रत्याशी का नाम घोषित कर दिया है। इसके अलावा पांचवी जो खबर है वो खबर है शिक्षा जगत से जुड़ी हुई। बिहार में 4000 से अधिक शिक्षकों की अब नौकरी समाप्त हो गई है। तो इन तमाम खबरों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं। तो सबसे पहले तो हम जैसा कि चिराग पासवान एनडीए के घटक दलों में पिछले कई महीने से चर्चाएं हो रही थी चाचा और भतीजे के लड़ाई में, तो चिराग पासवान ने आखिरकार सभी प्रत्याशियों का नाम घोषित कर दिया।
हाँ, आज चिराग पासवान ने, जैसा कि हम लोग कल ही बातचीत में ये पहले ही हम लोग बता चुके थे कि ये तय है कि यही नाम घोषित होगा और आज कह सकते हैं कि हम लोगों ने कल जो बातचीत की थी उसी पर मुहर लग गई है। चिराग पासवान तो अपने वो पहले से कहते रहे कि वो हाजीपुर से ही लड़ेंगे, तो हाजीपुर से चिराग पासवान के, के नाम की घोषणा हुई है और उन्होंने अपने जीजा को पहले ही अरुण भारती को जमुई का सीट दे दिया है, वहाँ से नॉमिनेशन में भी वो गए थे। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि चिराग पासवान ने अशोक चौधरी माने नीतीश कुमार के सबसे करीबी नेता और नीतीश कुमार के मंत्रालय में जो मंत्री हैं अशोक चौधरी की बेटी शांभवी को समस्तीपुर का सीट दिया है।
बड़ा बड़ा सवाल है, भाई का टिकट काट दिया,
तो, हाँ, ये देखिए कि माने प्रिंस का टिकट कट गया और चाचा भतीजे की मुलाकात भी हुई, माने नीतीश कुमार से चिराग पासवान की मुलाकात हुई और उसके बाद ये फैसला आज हुआ कि शांभवी को टिकट दिया जा रहा है समस्तीपुर से, तो शांभवी समस्तीपुर से लड़ रही हैं। दूसरी खबर, राजेश वर्मा जो चिराग पासवान के करीबी हैं, उनकी पार्टी में रहे हैं और एक बार चुनाव भी लड़ चुके हैं, तो राजेश वर्मा को खगड़िया से ये सीट दिया गया है। तो समस्तीपुर खगड़िया के अलावा ये जो सबसे महत्वपूर्ण है वैशाली की सीट को लेकर ये बहुत दिनों से चल रहा था कि कौन लड़ेगा, क्या जिन लोगों ने धोखा दिया उनको हम पार्टी में नहीं रखेंगे, ऐसा वो कह रहे थे। लेकिन वीणा देवी को ये तय हो गया कि वीणा देवी वहाँ से वैशाली से चुनाव लड़ेंगी। तो इस तरह से चिराग पासवान ने अपने पांचों प्रत्याशियों के नाम के का ऐलान कर दिया है। सबसे बड़ी बात इसी में हम लोग बातचीत करते हैं कि जैसा कि असलम जी ने बताया कि चिराग पासवान के चाचा जो बहुत नाराज चल रहे थे Pashupati Paras, हाँ हाजीपुर नहीं छोड़ेंगे, लेकिन हाजीपुर छोड़ेंगे क्या की क्या बात है, उन्होंने आज तो कह दिया कि चालीसों सीट पर समर्थन करेंगे।
हाजीपुर छोड़ेंगे नहीं।
इसका माने ये हुआ कि चिराग पासवान को भी समर्थन करेंगे। तो चाचा की नाराज़गी क्यों दूर हुई है ये तो अभी पता नहीं चला है। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात हुई है, कहीं ना कहीं कोई बात तो हुई होगी, नरेंद्र मोदी ने कुछ कहा होगा, कुछ प्रलोभन दिया होगा कि आप भी साथ आइए, आगे चल के आपके लिए।
बिल्कुल।
पहले ये उसके पहले चर्चा चल रही थी कि उनको कहीं राज्यपाल बनाया जा सकता है या राज्यसभा में कभी कोई सीट खाली हुआ तो उनको भेजा जा सकता है, लेकिन किन शर्तों पर बात हुई ये नहीं, अब उनके पास कोई ऑप्शन भी नहीं था। तो Pashupati Paras ने ये घोषणा कर दी है कि उनकी पार्टी एनडीए के साथ है और रहेगी। अब इसके पीछे की क्या कहानी है, हमको तो ये लगता है कि Pashupati Paras को कुछ कहा गया है, माने उनको कोई महत्वपूर्ण पद दिया जाएगा। अब राज्यपाल का पद हो सकता है या उनको राज्यसभा भेजा जा सकता है।
चर्चाएं हैं, राज्यसभा भी जा सकते हैं।
हाँ हाँ, राज्यसभा भी जा सकते हैं, जो सीटें खाली होंगी उस समय उनको भेजा जा सकता है। तो Pashupati Paras की Chirag पासवान से अदावत खत्म हो गई या नीतीश कुमार से Chirag पासवान की अदावत खत्म हो गई, ये सब बिहार के सियासी गलियारे में जो दिलचस्प कहानियाँ हैं वो, वो बड़ी ज़बरदस्त हैं और बहुत इंटरेस्टिंग हैं। तो Chirag पासवान का मसला तो आप देखिए कि Chirag पासवान की जीत इस सब में दोनों ही युद्ध में, माने जो वो लड़ रहे थे, उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जी से उनकी नीतियों से विरोध वो करते रहेंगे, लेकिन उन्होंने मुलाकात की और गले लगे और नीतीश कुमार ने भी उनको गर्मजोशी से मिलाया और आज ये हो गया कि अशोक चौधरी की बेटी को उन्होंने टिकट दे दिया। तो लगता है कि रिश्तों में जो खटास थी वो ख़त्म हो रही है।
एक तरफ Chirag पासवान ने नीतीश कुमार के सामने सरेंडर कर दिया तो चाचा पारस ने भतीजे के सामने सरेंडर कर दिया।
हाँ, ये कह सकते हैं कि Chirag पासवान ने सरेंडर किया, हालांकि वो कह रहे हैं कि ये सरेंडर नहीं है, हम लोगों ने एकजुटता दिखाई है, एनडीए एकजुट है और एकजुट होकर चुनाव लड़ेंगे और चालीसों सीट जीतेंगे। आज उनके चाचा ने भी यही कहा कि चालीसों सीट जीतेंगे। तो ये ज़रूर आपने ठीक ही कहा कि Chirag पासवान नीतीश कुमार के आगे झुके और Pashupati Paras Chirag पासवान के आगे झुके।
अच्छा, सबसे बड़ा इसमें सवाल है कि जिस तरीके से चौधरी महबूब अली कैसर खगड़िया से आउट हो गए, प्रिंस राज उनके भाई हैं वो भी आउट हो गए, सब लोग चाचा के साथ बगावती सुर में थे, लेकिन क्या कारण रहा होगा?
हम्म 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 उन भी आउट हो। ये सब देखिए, हाँ, ये देखिए महबूब अली कैसर मिले भी थे Chirag पासवान से और ये कहा जा रहा था कि दोनों के रिश्तों में कोई खटास है नहीं, वो मिलते जुलते रहे रहे हैं, लेकिन Pashupati Paras के पक्ष में वो खड़े रहे आखिर तक और इसलिए Chirag पासवान ने उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया होगा।
चौधरी महबूब अली कैसर बहुत सॉफ्ट कॉर्नर थे दोनों तरफ।
लेकिन महबूब अली कैसर को लेकर Chirag पासवान के भीतर कोई ऐसी खटास होगी हमको नहीं लगता है। असल में ये जो तय हुआ उसके पीछे यही बात है, Chirag पासवान उस जिद पर अड़े थे कि उनके चाचा के साथ जो लोग गए हैं उनको वो टिकट नहीं देंगे और आखिरकार उन्होंने वो करके दिखाया। लेकिन एक बात जो हवा में तैर रही है वो बहुत महत्वपूर्ण है कि Chirag पासवान बिहारी फर्स्ट, बिहार फर्स्ट की जो बात करते हैं, आप तो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, उसमें अब तो बात हो रही है कि जीजा फर्स्ट, माने भाई को भी नहीं दिया, अपने चाचा को भी वो किनारे किया, तो जीजा फर्स्ट हो गए और भी दूसरे लोग उनके पर जो हैं वो फर्स्ट हो गए।
बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट,
तो Chirag पासवान जो कहते चलते हैं कि उनकी नीतियों पर वो बहुत मजबूती से हैं, उस पर एक उनको, हमको लगता है कि उनको झुकना पड़ा है। और किन कारणों से, एक तो अपने बहनोई का उनका पक्ष है, वो अपने परिवार के सदस्यों को वहाँ से खड़ा किए हैं। तो Chirag पासवान के आगे Pashupati Paras झुके और Chirag पासवान नीतीश के आगे झुके।
अच्छा, तो अब जिस तरीके से आप सुन रहे थे Chirag पासवान और Pashupati Paras का आपसी जो है मनमुटाव तो दूर हो गया है, लेकिन जिस तरीके से हालात पैदा हुए हैं आप भी जानते हैं और हमने आपको अपडेट भी कराया। लेकिन सवाल पप्पू यादव का, क्या होगा पप्पू यादव का? न इधर का रहे न उधर का रहे, पार्टी का विलय हो गया, पूर्णिया सीट लोकसभा भी चली गई, अब तो फरमान है।
देखिए, हाँ तो मैंने पप्पू यादव न घर के रहे न घाट के रहे, बात यही है। लेकिन खबरों के पीछे की खबर जो हम लोग बातचीत करते हैं, इसमें तेजस्वी यादव अचानक दिल्ली गए हैं। माने कल ही उनका पूरा परिवार दिल्ली से लौटा है और आज फिर तेजस्वी यादव दिल्ली गए हैं। दिल्ली गए हैं, इसका माने हो सकता है कि बीमा भारती, जिसको राजद ने वहाँ से पूर्णिया से टिकट दिया है, अपना सिंबल दिया है, क्या बीमा भारती के नाम को वापस लिया जाएगा? क्या राहुल गांधी से उनकी मुलाकात इसलिए हो रही है कि पप्पू यादव को पार्टी से निकालो, माने उनकी पार्टी का तो विलय हो चुका है कांग्रेस में, तो पप्पू यादव अपनी पार्टी से भी हाथ धोएंगे या वो निर्दलीय खड़े हो जाएंगे? उनकी पार्टी क्या है, उनकी पॉकेट की पार्टी है, वो उनके साथ ही खड़ी हो जाएगी जो लोग उनके साथ हैं। पप्पू यादव दो तारीख को नॉमिनेशन करने जा रहे हैं। वो इस जिद, हाँ, ये जिद पर अड़े हैं कि नॉमिनेशन कर रहे हैं।
सबसे बड़ा सवाल,
आज कांग्रेस ने उनको चेतावनी दी है कि जो भी महागठबंधन के फैसले से अलग हटकर जो प्रत्याशी हमारी पार्टी का चुनाव लड़ेगा वो हमारी पार्टी का सदस्य नहीं है। इसका माने कि पप्पू यादव को दो टूक कांग्रेस ने कह दिया है। असल में ये मजबूरी कांग्रेस की लालू यादव के सामने है। कांग्रेस को लालू यादव जिस तरह से चलाना चाहते हैं उस तरह से चला रहे हैं और लालू यादव चाहते हैं कि पप्पू यादव को किसी भी तरह से दरकिनार किया जाए। तो लालू तेजस्वी यादव आज हो सकता है सोनिया गांधी से मिलें या राहुल गांधी से मिलें, लेकिन तय है कि पप्पू यादव के खिलाफ ही कोई फैसला आएगा और पप्पू यादव इस जिद पर अड़े हैं कि दो तारीख को नॉमिनेशन करेंगे। अब देखना होगा पप्पू यादव का फैसला और पप्पू यादव वहाँ से जीत पाते हैं कि नहीं।
बिल्कुल, तो पप्पू यादव जीत पाते कि नहीं तो सबसे बड़ा सवाल है। अब जो खबरें हैं भाकपा माले की तरफ से, अब जैसा कि हम पहले बता चुके हैं सभी प्रत्याशियों का नाम का अनाउंस हो गया। लंबे समय से बिहार में लेफ्ट फ्रंट का सूखा है, क्या इस बार उस सूखे को माले या फिर कहें कि पूरी लेफ्ट फ्रंट मिल के सूखे को दूर कर पाएगी?
देखिए, बड़ी दिलचस्प बात यह है कि भाकपा माले का जो ज़मीन जो ज़मीन है, जहां उसका जनाधार है, वो महत्वपूर्ण तीन सीटें भाकपा माले को मिली हैं। हालांकि उनका दावा और भी सीटों पर था और उनकी ज़मीन भी है, लेकिन आरा तो हम कह सकते हैं कि भाकपा माले की ज़मीन है और सुदामा प्रसाद को आरा से टिकट दिया गया है। सुदामा प्रसाद ने वहाँ बहुत काम किया है, माने आरा क्षेत्र में वो एक पॉपुलर लीडर हैं। तो सुदामा प्रसाद कड़ी चुनौती देंगे भाजपा के प्रत्याशी आर के सिंह को। और पिछले चुनाव में भी भाकपा माले ने जब भी कभी राजद को सपोर्ट किया, चाहे कभी भी, तो कड़ी चुनौती देती रही है। तो आरा में लड़ाई बहुत कांटे की लड़ाई हो जाएगी निश्चित रूप से। सुदामा प्रसाद को वहाँ से ठीक है। राजा राम बाबू किसानों के किसानों के नेता रहे हैं, भाकपा माले के पुराने कद्दावर नेता हैं, किसान आंदोलन के कद्दावर, और किसान किसानों को संगठित करने की जो उनकी ताकत है, और जगह जगह घूम कर, माने पूरे देश में जब किसान आंदोलन चल रहा था तो बिहार में किसान आंदोलन का झंडा राजा राम
सिंह ने उठाया था
सिंह ने उठाया था। तो राजा राम सिंह काराकाट, और चूँकि वहाँ से वो विधायक भी रहे हैं ओबरा से, तो राजा राम सिंह की भी अपनी एक कद है, उनके क्षेत्र में उनके लोग हैं और उनका कैडर जो है, राजा राम सिंह की अपने पार्टी में भी एक मजबूत स्थिति है।
ओबरा से,
तो काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा को एक बड़ी चुनौती वो दे सकते हैं। और तीसरी सीट इनको मिली है नालंदा की।
नालंदा लोकसभा।
नालंदा तो असल में ज़मीन नीतीश कुमार की है, लेकिन अब देखना होगा कि नालंदा में भाकपा माले क्या कुछ कर पाती है। नीतीश कुमार से अलग माने कौशलेंद्र जो नीतीश कुमार के बहुत करीबी हैं और लगातार सांसद रहे हैं, उनको भाकपा माले कितना चुनौती दे पाती है ये देखना होगा।
संदीप सौरभ युवा विधायक हैं, युवा चेहरा है,
हाँ हाँ, माने नए तेज़ तर्रार युवक हैं और जुझारू नेता हैं, ये कह सकते हैं सं, संदीप सौरभ को। लेकिन भाकपा माले नालंदा में जहाँ पर नीतीश कुमार ने अपने मन से कभी जॉर्ज फर्नांडिस को जिता दिया वहाँ से, कौशलेंद्र जैसे प्रत्याशी जिनकी अपनी कोई हाँ हाँ कोई ऐसी कोई हैसियत नहीं थी, उनको खड़ा किया और जिता लिया, तो वहाँ संदीप सौरभ को थोड़ी मुश्किल झेलनी पड़ सकती है।
आम कार्यकर्ता थे। तो बिल्कुल आप अभी सुन रहे थे किस तरीके से बिहार में किस तरीके से न्यूज़ और खबरें में अपडेट हुआ, खास करके लोकसभा चुनाव को लेकर। कहीं कोई उदास है तो कहीं किसी को कड़ी टक्कर मिल रही है, तो कहीं सूखा दूर करने की कोशिश है। तमाम तरह की खबर हैं। पीछे की मंशा क्या है, जोड़ घटाव कितना कुछ हो सकता है, किनको मनाया जा सकता है, किसने सरेंडर कर दी, कौन मान गए, तमाम तरह के बातों को आपने वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी से सुना है। आप अपनी राय क्या रखते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।